नमस्कार, मेरा नाम है Shalini and you are watching me on online platform of Target with Alok. आज हम बात करेंगे, जैसा कि आप बैकग्राउंड में देख रहे हैं, नई शिक्षा नीति के बारे में, मतलब new education policy के बारे में। काफ़ी चेंजेस हुए हैं, अभी लागू नहीं हुआ है, लेकिन शिक्षा नीति के बारे में क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग है तो आपको जानना ज़रूरी है कि क्या-क्या आगे चेंजेस हो सकते हैं। आइए देखिए चेंजेस क्या, पूरी शिक्षा नीति ही बदल गई है। हाँ, वर्तमान शिक्षा नीति अंतरिक्ष वैज्ञानिक के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता वाली समिति की सिफारिश पर आधारित है। मतलब अंतरिक्ष वैज्ञानिक है, कल को कोई सवाल नहीं उठा सकता कि भैया ये कहाँ से लेके आते हैं। जनरली आप सुनते हैं कि शिक्षा नीति ये कौन बनाता है, कहाँ से लाता है, जो है हमको रोज़गार ओरिएंटेड नहीं है। बहुत सारी इस पर वीडियोज़ आपने देखे होंगे, हाल में वायरल हुए हैं पिछले कुछ दिनों में, लॉकडाउन प्रोसीजर में बहुत ज़्यादा वायरल हुए हैं। शिक्षा नीति के विरोध में जो है सटायर वाले वीडियोस वायरल हुए हैं। आगे हम बात करते हैं, ये जो नया स्ट्रक्चर आया है new education policy का, five three plus three plus four जो है, ये नया एजुकेशन स्ट्रक्चर दिया गया है हमें। जो नई शिक्षा नीति अभी लागू नहीं हुई है, अगर होती है तो इसके तहत जो है हम पढ़ाई करेंगे आने वाले बच्चे। फाइव थ्री थ्री फोर। अब इसमें चेंजेस आपको जो दिखाई देंगे, जैसे अभी क्या है, जो राज्य सरकार बच्चों को, बच्चों का ख्याल रखती थी, वो छः साल से बच्चे जो हैं वो एडमिट होते थे स्कूल में, जब बच्चे छः साल के हो जाते थे। चेंज क्या हुआ है, पहले छः से 18 साल तक राज्य सरकार देखरेख करती थी अपनी Education policy के तहत, लेकिन अब जो नई शिक्षा नीति आई है उसके तहत जो बच्चे होंगे, मतलब तीन साल से ही ये शुरुआत हो जाएगी। तीन साल से लेकर 18 साल तक वो जो है बच्चों का ख्याल रखेंगे पूरा कि क्या भैया प्रोसीजर चल रहा है बच्चों के साथ एजुकेशन में। अब आगे बात करते हैं M H R D, ministry of human resource and development. अगर आप इसके बारे में बात करेंगे तो इसका नाम बदल के मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन कर दिया गया है। आगे बात करेंगे, अब यहाँ पे जो है ये जानना आपके लिए ज़रूरी है, अंतिम राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में बनाई गई थी, फिर उसके बाद 1992 में कुछ कुछ चेंजेस करके या बाकी जगह जगह जहाँ भी चेंजेस करने की ज़रूरत महसूस हुई है वहाँ पे की गई है। इसके बाद अब जो नई शिक्षा नीति आई है 1986 के बाद, 1986 के बाद वो 2020 में आई है। New education policy 1986 के बाद सीधा 2020 में आई है। 1992 में सिर्फ चेंजेस किए गए थे, ये आप गौर करिएगा, संशोधन किया गया था। यहाँ कुछ टाइपिंग मिस्टेक है तो वो आप कॉमन सेंस से दुरुस्त कर लीजिएगा, इतने आप समझदार हैं। फिर भी मैं क्षमा चाहती हूँ आप लोगों से इस गलती के लिए। अब आते हैं ये जो एजुकेशन स्ट्रक्चर है five plus three plus three plus four का, ये जो है इसके तहत पूरा स्ट्रक्चर डिज़ाइन किया गया है। आगे बात करेंगे फाउंडेशन, मतलब जब बच्चा तीन साल का होगा तभी उसको स्कूल में भर्ती कर देंगे। जो है ना बच्चे रोते रोते जाते हैं, हाँ मतलब छः साल में भी बच्चा रोता हुआ ही जाता है, लेकिन अब तीन साल में शुरू हो जाएगी जो आपकी एजुकेशन है, प्राइमरी एजुकेशन, तीन साल से ही बच्चा स्कूल में जाने लगेगा। हाँ, तीन साल का होगा तभी से उसको प्ले ग्रुप में एडमिट कर दिया जाएगा, लेकिन उसको कोई एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा। वो वहाँ जाएगा बस अपने मन का खेल खेलेगा। जैसे अगर आ, सब सपोज ग्रामीण इलाके में बच्चा है आपका, गांव के परिवेश में है, तो वहाँ पे जो भी खेल खेले जाते हैं वो खेल खिलाया जाएगा। और अगर शहरी क्षेत्र में वहाँ पे जो खेल पॉपुलर है उसके बारे में खिलाया जाएगा। वो खेलेगा कूदेगा एकदम हंसी मजाक करेगा, तो मतलब उसका इंटरेस्ट डेवलप होगा जाने में। अभी बच्चे क्यों रोते जाते हैं? क्योंकि उनको जाना है, वहाँ पे बैठे रहना है, तो उनको अच्छा नहीं लगता, क्योंकि उनको खेलना अच्छा लगता है, उनको क्रिएटिव चीज़ें अच्छी लगती हैं, उनको समझ में नहीं आता हम क्यों कर रहे हैं, बस मज़ा किस में आता है, उनको खेलने में मज़ा आता है, कोई एम तो होता नहीं, उनको समझ में नहीं आता, पता नहीं क्या पढ़ा रहे हैं, बी सी डी और दिमाग पंचर कर रहे हैं, है कि नहीं। तो वो चीज़ ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि तीन, जब तीन साल में बच्चा जाएगा तो वो क्या करेगा, शुरू के तीन साल कुछ नहीं पढ़ेगा, कुछ नहीं पढ़ेगा, सिर्फ क्या करेगा, वो खेलेगा आपस में। टीचर्स को इसी तरीके से ट्रेन किया जाएगा कि वो उनको बच्चों को बस खिलाना पिलाना है, पुचकारना है और कुछ नहीं करना। हमारी तरह नहीं है भैया, मतलब गोइंग जेलस। उसके बाद अब आइए तीन साल बाद अब क्या होगा, ये जाएंगे कहाँ पे, तीन से चार, चार से पाँच, मतलब ये अपना तीन से, जब तीन साल का होगा तो भी खेलेगा, चार साल का होगा तो भी खेलेगा, पाँच साल का होगा तो भी खेलेगा। अब आइए जब छः साल का होगा तब बच्चा जो है सिक्स एज में रहेगा तो वो पहली क्लास में जाएगा, फिर दूसरी क्लास में जाएगा। अब वो पढ़ेगा थोड़ा बहुत, उसे काका गागा ए बी सी डी जो भी है वो पढ़ाया जाएगा, लेकिन उसका किसी प्रकार का कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, ठीक है। तो वो हंसी खुशी अपना पहला दूसरा भी निकाल लेगा बिना किसी एग्ज़ाम का, हमारी तरह नहीं है। आगे हमने भी कोई पढ़ के का तीर ही चला दिया है। खैर आगे बात करते हैं। अब बात करेंगे प्रिपरेटरी स्टेज या सेकेंडरी स्टेज की, ठीक है, क्योंकि ये स्ट्रक्चर जैसा कि मैंने बताया कि वो फाइव थ्री थ्री वाले स्ट्रक्चर में five plus three plus three plus four पे डिवाइड है। तो पहले फाइव की मैंने बात की कि वो क्या करेगा, शुरुआत के मतलब तीन साल खेलेगा कूदेगा, फिर जो दो साल होगा पहला दूसरा वो भी वो पढ़ के काका काका ए बी सी डी कुछ कुछ करके पोएम वोएम पढ़ के उसको पास कर दिया जाएगा, कोई एग्जाम नहीं होगा कुल मिला के। ये पाँच साल की हम पहले बात कर चुके हैं। अब बात कर रहे हैं इस थ्री की, दूसरे वाले थ्री की, सेकेंडरी स्टेज की, जहां पे बच्चा थ्री थर्ड क्लास में आ जाएगा अब, मतलब तीसरी कक्षा में आ जाएगा। अब उसको जो है एक्टिविटी कराई जाएगी प्लस एग्जाम कराया जाएगा। यहाँ पे बात की जा रही है दो तरह की, जैसे कि या तो बच्चे को क्या है रीजनल लैंग्वेज में, क्योंकि बच्चे क्या हैं ऑब्जर्व करते हैं, जो आप बोलते हैं वही ना सीखेंगे। अब ऐसा थोड़ी है कि आप ऐसे नॉर्मल जो है रीजनल लैंग्वेज में बात कर रहे हो अंग्रेजी बुकेंगे, ऐसा तो है नहीं, वो वही सीखेंगे जो आप बोल रहे हैं, जो आप कर रहे हैं, जैसी हैबिट वो बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व करते हैं। सबसे ज़्यादा अगर अपना आईना देखना हो ना तो अपने बच्चों को देखे क्या सीख रहा है, फिर क्या है वही चीज़ें सीखेगा। तो बात यहाँ पे ये हो रही है कि या तो आप इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है, बच्चे बच्चे को आप रीजनल लैंग्वेज में पढ़ा सकते हैं, बच्चे को आप इंग्लिश लैंग्वेज में पढ़ा सकते हैं। मतलब ये पूरी तरीके से ऑप्शन में रहेगा कि पेरेंट्स क्या चाहते हैं, टीचर क्या चाहते हैं। और मेरा मानना है कि पूरी तरह एटमॉस्फेयर पर डिपेंड करता है कि बच्चे कहाँ चूज़ करते हैं, मतलब पेरेंट्स क्या चूज़ करते हैं अपने बच्चे के लिए। आगे बात करते हैं हम इसके बारे में, मतलब इसमें एक्टिविटी होगी, एग्जाम होगा छोटा मोटा, तो फाइव क्लास तक बच्चा निकाल लेगा इसको भी। आगे बात करिए, अब मिडिल स्टेज की बात करते हैं। फिर से मैं लिख देती हूँ उस स्ट्रक्चर को ताकि आप भूले ना। Five plus three plus three, इन दोनों की बात हो चुकी है। अब हम बात करेंगे इस थ्री की, ठीक है। अब इस थ्री की जब बात करेंगे हम तो मिडिल स्टेज में आ जाएंगे। यहाँ पे बच्चा जो है कक्षा छः में आ जाएगा, मतलब सिक्स स्टैंडर्ड में आ जाएगा। अब यहाँ से होगी खास प्रिपरेशन बच्चे के साथ की जाएगी, यहीं से शुरू हो जाएगी उसकी दुनियादारी में एंट्री, ताकि वो दुनिया के लिए आगे बन के जो तैयार होगा वो यहीं से शुरुआत होगी। अब खास करके इसमें जो एड ऑन किया गया है, जैसे मेन स्ट्रीम यहाँ पे मैंने लिखा है वो इसलिए लिखा है क्योंकि ऑलरेडी अभी भी सिक्स क्लास तक आप मैथ्स, साइंस, आर्ट्स ये सारी चीज़ें पढ़ते ही हैं और इसमें भी पढ़ेंगे। अलग क्या होगा, वो ये होगा कि आप वोकेशनल कोर्सेज दिए जाएंगे जिसमें सिलाई, कढ़ाई, मछली पालन, कंप्यूटर कोडिंग, ये हैं तीन प्रकार वाले काम जो सिखाए जाएंगे जो कि रोजगार परक हो। जैसे कोई लड़की है वो सिलाई कढ़ाई कर लेती है, लड़का है वो भी बहुत अच्छे, जितने बड़े बड़े फैशन डिज़ाइनर हैं वो मतलब लड़के हैं, तो इसमें कोई नहीं है। कुक भी, शेफ जो हैं वो लड़के हैं, तो इसमें कोई बात नहीं है। जो भी सेग्रीगेशन है, जिसको भी जो पसंद है वो कर सकता है। तो सिलाई, मछली पालन, कंप्यूटर कोडिंग, मतलब ऐसे कंप्यूटर कोडिंग नहीं सीधा उठा के ऐप ही बना के रख देगा, हो सकता है भाई रख दें। एक खबर सुनी होगी आपने, अमेरिका का एक छोटा बच्चा जो है कंप्यूटर कोडिंग कर रहा है, तो बहुत डिटेल मुझे नहीं मालूम, बट एक खबर ऐसे कुछ होती है ना, खबरें आँख के नीचे से ऐसे चल के चली जाती हैं, आपको कुछ कुछ पता होता है, पूरी बात नहीं पता होती। तो कंप्यूटर कोडिंग, ये सारी चीज़ें vocational trainning, मतलब कुल मिला के आपको रोजगार परक जो चीज़ें होंगी वो दी जानी शुरू हो जाएंगी। अब हम किस पे बात कर चुके हैं, फाइव थ्री थ्री, मतलब इस थ्री के बारे में भी हम अब बात कर चुके हैं, सिक्स टू एट के बारे में, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा।
ये मैं आपके एजुकेशन से इसलिए भी कंपेयर कर दे रहा हूँ, हालाँकि हमारे एजुकेशन से इस एजुकेशन सिस्टम में काफ़ी ज़्यादा बदलाव किया गया है, लेकिन थोड़ा थोड़ा मैं कंपेयर इसलिए कर रही हूँ ताकि आपको समझ में आए कि जो बेसिकली टेक्निकली चेंज कहाँ से किया गया है, क्योंकि चेंज काफ़ी हुआ है, लेकिन अगर आप अपने से कोरिलेट करके देखेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। क्लास नाइन टू ट्वेल्व में आप जाएँगे तो जो चेंजेस, खास चेंज की हम बात कर रहे हैं वो यहीं से किया गया है। मतलब वहाँ पे एक एडिशनल फीचर इन्वॉल्व किया है vocational trainning की, ठीक है, जिससे बच्चे क्या है एक पढ़ाई के साथ एक चीज़ें जो है अलग से एड ऑन कर लेंगे कि क्या हमको अच्छा लगता है, उसमें जाके अपने क्रिएटिव काम करेंगे। जैसे अब सबसे बड़ा एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ, जाकिर खान को आपने देखा होगा। जाकिर खान को सिर्फ सख्त लौंडा मत मानिए, मतलब उसने पढ़ाई भी की है, तबला भी। उसने एक इंटरव्यू में भी कहा था कि हमको कोई फिक्र नहीं थी, हम पढ़ते थे, हम सोचते थे पढ़ नहीं पाएंगे तो क्या हुआ, जाके भैया गाएंगे नहीं तबला बजाएंगे, कुछ तो जानते हैं, क्योंकि उसके घर में सभी लोग कोई ना कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जो है बजाते थे या कोई गाता था, तो शायरी लिखता था, तो सबको जाते थे। तो जाकिर खान भी इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। आप सोनू निगम को देख लीजिए, हम्म, तो ये जो है एग्जाम्पल है, बचपन से सिंगिंग करते थे। सुनिधि चौहान बचपन से सिंगिंग करती थी। ये सारे एग्जाम्पल जो हैं आप देख सकते हैं। vocational trainning कहाँ तक आपको ले जा सकती है, इसका अंदाज़ा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि जितने बड़े-बड़े काम हुए हैं हमारे इंडिया में, वो जो है, जो एजुकेशन सिस्टम हम अभी फॉलो कर रहे हैं वो उसके अंतर्गत तो बहुत बड़े काम किसी ने नहीं किए हैं। आप नौकरी ही करते हैं। आप जितने बड़े लोगों का अगर आप नाम ले लीजिए, अगर आप धीरू भाई भाई अंबानी का बात करेंगे तो वो भी इस एजुकेशन सिस्टम के तहत नहीं है। आप नरेंद्र मोदी जी की बात कर लीजिए तो पॉलिटिकल में उन्होंने करियर जो है इस एजुकेशन सिस्टम के थ्रू नहीं बनाया है। ऐसे आपको ढेरों एग्जाम्पल मिल जाएंगे आपके आसपास। सचिन तेंदुलकर को देख लीजिए, विराट कोहली को दे, देख लीजिए, तो एजुकेशन सिस्टम को फॉलो करके वो यहाँ तक नहीं पहुँचे हैं। वो क्या किए, अपने पैशन को फॉलो करके यहाँ तक पहुँचे हैं। तो ये पैशन को जो दिशा दिलाना है, ये काम सिक्स टू एट से शुरू हो जाएगा बच्चों में। मतलब उनको पता चलेगा कि ठीक है भाई, हमारा पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, इसमें मन लग रहा है, जो निकल सकते हैं वहाँ से सेग्रीगेट होके निकल जाएंगे। आगे नाइन टू ट्वेल्व में, क्योंकि नाइन्थ क्लास से ही आपको कुछ कुछ ऑप्शंस मिलने लगते हैं। चलिए, क्योंकि ज़्यादा बच्चे स्टेट गवर्नमेंट के होते हैं, मतलब जैसे आप यूपी बोर्ड के हैं या बिहार बोर्ड की हैं, मैं यूपी बोर्ड का एग्जांपल ले लेती हूँ। जैसे यूपी बोर्ड में आप नाइन्थ क्लास से आपको बोला जाता है कि आप एक सब्जेक्ट में चुन लीजिए, कंप्यूटर लेंगे, तबला बजाएंगे, गाना गाएंगे, क्या लेंगे आप, तो वो उस चीज़ में ऑप्शन दिया जाता है। और उसमें ऑब्जेक्टिव जो आता है आपको कि मैथ्स लेंगे या होम साइंस लेंगे, जो ऑप्शन साइंस अब कंपलसरी हो गया है, कुछ कुछ चेंजेस तो किए ही थे, साइंस सभी पढ़ते थे नाइन्थ से लेकर नाइन्थ और टेंथ में। जो ऑप्शन था किसमें, होम साइंस और मैथ्स में ऑप्शन था। कुछ लोग मैथ्स पढ़ते थे और कुछ लोग जो हैं वो होम साइंस के लिए को परस्यू करते थे नाइन टेंथ में। तो कुल मिला के फिर नाइन्थ से अगर आप टेंथ की बात करिए, उसके बाद मतलब ना हाँ नाइन्थ की अगर बात करें, नाइन्थ एंड टेंथ की अगर बात करें तो इसमें लगभग एक आध ऑप्शन मिलते थे, एक दो ऑप्शन मिलते थे ऑब्जेक्टिव फॉलो करने के लिए। बाकी जो मेन स्ट्रीम का जो सिस्टम शुरू होता था वो बेसिकली कहाँ से शुरू होता था, इलेवेंथ और ट्वेल्थ पे, इलेवन और ट्वेल्व में शुरू होता था। मतलब यहाँ से आपका शुरू हो जाता था कि आप क्या लेंगे, आर्ट लेंगे या साइंस लेंगे या फिर क्या है कॉमर्स लेंगे। अब ये सिस्टम गायब हो गया है पूरी तरीके से। अब क्या है, नो स्ट्रीम सिस्टम है, आपको जो अच्छा लगता है आप वो ले लीजिए। जैसे आपको उसमें बायोलॉजी अच्छी लग रही है, साथ में आपको ज्योग्राफी भी अच्छी लग रही है जो कि आर्ट का सब्जेक्ट है, आप ले लीजिए। आपको इसमें मार्केटिंग डिपार्टमेंट अच्छा लग रहा है, अकाउंटिंग में मार्केटिंग आपको अच्छी लग रही है, मार्केटिंग पढ़ लीजिए। अकाउंटिंग अच्छी लग रही है, अकाउंटिंग पढ़ लीजिए। कुल मिला के ये जो है मल्टी मल्टीपल सब्जेक्ट का फॉर्मेट आ जाएगा, कोई स्ट्रीम सिस्टम हटा दी जाएगी। कुल मिला के जो मैथ वाले वो चौड़ियाते हैं ना, हम मैथ वाले हैं, साइंस वाले हम साइंस वाले हैं, मतलब ऐसे ही रहते हैं, ऐसे ओवर नहीं करते। और आर्ट वालों को मतलब बेकार समझा जाता है, खराब, कुछ कर ही नहीं पाएंगे, ये किसी मतलब के नहीं है, मतलब ऐसा लोग सोचते हैं। हालांकि अगर आप देखें कि इंडिया का सबसे बड़ा एग्जाम जो आईएएस का है, अब तो बहुत सिनेरियो चेंज हो गया है जब से कुछ कुछ सालों में, तो जो इंजीनियरिंग के बच्चे हैं वो निकाल रहे हैं, मेडिकल के बच्चे भी निकाल रहे हैं, लेकिन पहले अगर आप देखें तो आर्ट का दबदबा था सिविल क्वालिफाई करने में। लेकिन जो इलेवन ट्वेल्थ का सिनेरियो आप देखें तो साइंस वाला चौड़े में ही रहता है। <laughs> तो वो जो है ये सिस्टम हट जाएगा। अब ये लॉजिकल टीचिंग का टर्म मैंने इसलिए यहाँ पे डाला है क्योंकि क्या है, अब आप यहाँ से सोचना शुरू कर देंगे जो आप है ना कि मैं किस सब्जेक्ट के लिए क्या लूँ, क्योंकि अब आपके पास ऑप्शन है बहुत सारे। पहले आप बाउंड थे, मैथ्स ले रहे हैं तो आप, आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़नी ही पढ़नी पड़ेगी, ठीक है, तो उसके लिए आप बाउंड थे। अब आपको फिजिक्स नहीं अच्छी लगती है और तो भी आपको पढ़ना ही पढ़ना है, है कि नहीं। हालांकि जो भी मैथ्स के परस्यू करेगा I guess बहुत चांसेस है वो फिजिकल वो फिजिक्स परस्यू करेगा, क्योंकि वो दोनों कहीं ना कहीं पैरेलल सब्जेक्ट्स हैं, तो वो परस्यू करेंगे, वो अलग चीज़ है, उनको समझ आ जाएगा जैसे जैसे पढ़ेंगे। तो लॉजिकल टीचिंग की बात क्या है, अब आप खुद को को फोकस रख के काम करना सीख जाएंगे। जो अभी आप क्या है कि बहुत सेग्रीगेटेड रहते हैं या प्रेशर में आके किसी ने कह दिया, अभी अभी क्या प्रेशर होता है, साइंस लो साइंस लो, सब डॉक्टर इंजीनियर बनाना चाहते हैं अपने बच्चों को, है कि नहीं। तो ये प्रेशर कितने चीज़ों पे दे पाएंगे आपको माँ बाप प्रेशर, ज़्यादा ज़्यादा क्या कहेंगे मैथ्स ले लो, ठीक है भाई हम मैथ्स ले ले रहे हैं। अब अपने मन का जो सब्जेक्ट लेने के चांसेस आपके बढ़ जाएंगे। तो इसीलिए लॉजिकल टीचिंग, तो आपको कम से कम ये तो पता होगा कि अगर हम पांच सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो कौन सा मेरे मन का सब्जेक्ट है, तो ये एक ऑप्शन आ जाएगा इस Education policy के अंतर्गत जो है।
अब आगे बात करते हैं। हाँ, और सबसे इंपॉर्टेंट बात करनी मैं भूल गई थी, सेमेस्टर वाइज जो एग्जाम कराए जाएंगे, मतलब ऐसा नहीं कि साल भर में एक एग्जाम हो रहा है, फिर जो अंत में मतलब जब होता नहीं कि बंदर में पूंछ में, बंदर के पूंछ में आग लगी तो अब भागे भागे जाएं, ऐसा नहीं। जब सेमेस्टर वाइज एग्जाम होगा तो आप उसमें क्या है, डीप स्टडी करेंगे, क्योंकि थोड़ा सा होगा, आपको पास समय है, ठीक है पढ़ लिया, मज़ा आएगा आपको कि अच्छा ठीक है ठीक है। अब एक सेमेस्टर वाइज एग्जाम और ये जो ईयरली एग्जाम है आप एक चेंज भी देखेंगे। सेमेस्टर वाइज एग्जाम में एक कॉम्पिटेटिव, हेल्दी कॉम्पिटेटिव का जो नेचर होता है वो भी निकल के आता है। आपको ऐसा लगता है ना कि अच्छा इस ग्रेड में इतना नंबर आ गया, नेगेटिव नहीं पॉजिटिव वे में आप उसको लीजिए कि अच्छा हमसे क्या कमी रह गई थी। तो सेमेस्टर वाइज में एक ये भी चांसेस है। ईयरली में एक बार आपने दिया फिर भुला गया, फिर जाने दो, आ गया तो आ गया, क्या करें, निकल गया तो कोई बात नहीं है। या बहुत बच्चे बहुत फ्रस्ट्रेट हो गए, जितना आपने सोचा था वैसा हुआ ही नहीं है कि नहीं, तो वो ज़्यादा फ्रस्ट्रेट होते थे, ज़्यादा कुछ बच्चे तो सुसाइड करने लगे थे आजकल। तो वो सारा सिस्टम कम भी होगा जहाँ तक मेरा परसेप्शन है। आगे बात करने मतलब सेमेस्टर वाइज एग्जाम होगा, which is good for students. आगे बात करते हैं, एजुकेशन फोर ईयर का प्रोग्राम हो जाएगा। जो अभी आप अभी भी प्रोफेशनल कोर्सेज चार साल के हैं, जैसे आप बीटेक करने जाते हैं तो चार साल ही करते हैं, है कि नहीं? तो चार साल के बहुत सारे हैं, बीबीए कोर्स भी चार साल का है, तो जो भी प्रोफेशनल है, खैर उसकी बात हम नहीं करेंगे, यहाँ हम नहीं बात कर रहे हैं। तो ग्रेजुएशन अब फोर ईयर प्रोग्राम हो जाएगा। लेकिन अभी क्या है, अभी अगर आप एक साल ग्रेजुएशन करके बताएंगे ग्रेजुएशन हम एक साल किए हैं, मतलब कहेगा मतलब सीधा बोलो कि इंटर पास है, ग्रेजुएशन एक साल किए का क्या मतलब है। अब ऐसा नहीं है बंधु, अब ऐसा है कि अगर आपने एक ईयर भी ग्रेजुएशन किया है तो सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा कि भैया आपने ग्रेजुएशन में एक साल किया, मतलब एक साल किया है तब सर्टिफिकेट के लिए आप वैलिड हैं। और हाँ, एक साल किया तो आप सर्टिफिकेट के लिए वैल्यू जो है वैल्यूएबल है। दो ईयर किया है आपको डिप्लोमा मिल जाएगा, तीन साल किया है तो डिग्री किया है। अब जैसे आप तीन साल को डिसाइड हो गया, डिग्री ले गया, फुर्सत हो गया, अब नहीं पढ़ना वढ़ना हमको भैया बहुत हो गया, तो जो है आपने वहां से छोड़ दिया, ठीक है, वापस भी आप पीजी में एंट्री ले सकते हैं, ठीक है। अब इसमें इसमें बहुत बार आपको वो है एंट्री एग्जिट का जो है ऑप्शन बन गया। जैसे पीजी एक साल करने के बाद कोई मतलब ही नहीं है, यूजी करने के बाद अगर मैं बीए एक साल का किया है या बीएससी एक साल का किया है या कुछ भी मतलब बीकॉम किया एक साल का, तो भगा देगा आपको, फिर सब करना पड़ेगा, यही का लेके आए हो, पागल बना रहे हो काम को, है नहीं तो। लेकिन अभी क्या है, आप इसके साथ अगर जाएंगे तो you guys can continue your studies further. अब तीन साल है, तीन साल करने के बाद अगर आपने ड्रॉप कर दिया, फिर आपको बुद्धि आया नहीं पीजी कर ही लेते हैं, क्यों भला आदमी करके आगे बढ़ गया, उसका शादी हुआ जा रहा है, हमारा हो ही नहीं रहा है, तो क्या है, और बहुत ज़्यादा इसीलिए करते हैं। <laughs> आपको क्या लगता है अगर ऐसा होता तो एपीजे अब्दुल कलाम एक होता क्या? बहुत होते। अब वो आए हैं, अब पीजी प्रोग्राम अगर आप तीन साल में छोड़े हैं तो क्या है, आपको दो साल पीजी करना पड़ेगा, ठीक है, ये भी होशियार है। अब चार साल का अगर प्रोग्राम किया है तो आपको रिसर्च की डिग्री मिलेगी, लेकिन इसके बाद अगर आप पीजी करते हैं तो आपको एक साल ही पीजी करना पड़ेगा। PG stand for post graduate, ठीक है। हम्म, अब आगे बढ़ते हैं। ये क्या था, ये ऑलमोस्ट आपका पूरा हो गया है भाई, जो आपका ये था five plus three plus three plus four, ये जो बचपना वाला था, नो एग्जाम वाला था। अब क्या है, यहाँ से एग्जाम हो रहा है, ठीक है, ऐसे खेल खेल वाला। फिर यहाँ पे क्या है, शुरू हो जाएगा सेमेस्टर वाइज एग्जाम शुरू हो जाएगा आपका। फिर जब ग्रेजुएशन में आ जाएंगे, ये प्रोसीजर आपका निकला। आगे आप आते हैं, क्या आपको समझाना था, वो समझाना ये था कि जो ये इधर जो एमफिल जो है अब ख़त्म कर दिया गया था। क्या है कि ये अलग, मतलब अगर आपको फर्दर स्टडीज़ कंटिन्यू करनी है तो पीएचडी के अलावा ये भी एक तरीका था एमफिल के जरिए अपनी स्टडीज़ कंटिन्यू रखने का, लेकिन अब ये तरीका हटा दिया गया है। अब अब आपको पीएचडी ही करना पड़ेगा। अब बात करते हैं नई शिक्षा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बारे में। ये जो फैक्ट मैंने नोट डाउन किए हैं, आपको मैं बता दूं कि ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि ये आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से इम्पॉर्टेंट है। जैसे कि मैं हट जाती हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या नोट डाउन कर लीजिए, whatever is suitable for you. हम्म अब मैं इसको समझा देती हूँ। जैसे नई शिक्षा नीति है 2020 के तहत 2030 तक सकल नामांकन अनुपात मतलब ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो जो है वो 100% तक लाने का लक्ष्य रखा गया है, जो कि बहुत बड़ी बात है। और इसके नई शिक्षा नीति के अंतर्गत केंद्र व राज्य सरकार के सहयोग से शिक्षा क्षेत्र पर जीडीपी के 6% की हिस्सेदारी मतलब सार्वजनिक व्यय का लक्ष्य रखा गया है। आपको बता दूं कि अभी जो हमारा खर्च होता है वो पूरी तरीके से मतलब जो खर्च किया जाता है वो 1% के आसपास कुछ है, जो कि एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है लेकिन बहुत ही कम है। तो ये बड़ी बात है जो जीडीपी के 6% के हिस्से की बात शिक्षा पर व्यय करने की बात की जा रही है। तो अच्छा हुआ कि जो बुद्धि है वो देर से आई लेकिन दुरुस्त आई। बताइए, शिक्षा एक ऐसी चीज़ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप उस पर इतना कम खर्च कर रहे हैं। जैसे शिक्षा, सुरक्षा, कुछ ऐसी चीज़ है जिन पे आपको खर्च बढ़ाना ही पड़ेगा। खर्च बढ़ाएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा, बच्चे अच्छा देखेंगे, समझेंगे, अच्छी चीज़ें देखेंगे तो उनको मैनेजमेंट शुरू से आएगा। नहीं देखेंगे ऐसे बिखरा बिखरा देखेंगे उनको वैसी ही आदत होगी। प्रबंधन मंत्रालय का नाम परिवर्तित करके शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। ये चीज़ मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन की है। अब आगे जो बात करेंगे वो हम दिव्यांग बच्चों हेतु जो प्रावधान किए गए हैं उसके बारे में बात करेंगे। अब क्योंकि दिव्यांग बच्चे जो होते हैं हमारे से अलग होते हैं, तो जाहिर सी बात है उनकी ज़रूरतें जो हैं वो हमसे थोड़ी सी अलग होंगी। जैसे उनको पढ़ाने के लिए कुछ नई टेक्नोलॉजी मतलब हमसे अलग टेक्नोलॉजी टूल्स चाहिए होंगे। तो आवास उनको प्रोवाइड किए जाएंगे, सहायक शिक्षक भी होगा, क्योंकि जाहिर सी बात है उनको ज़्यादा थोड़ा थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत होगी। ठीक है, ये सारी चीज़ें उनको इनमें सम्मिलित किया गया है ताकि शिक्षा प्रक्रिया के तहत उनकी भी भागीदारी सुनिश्चित की जाए। क्योंकि आपको मैंने पहले की वीडियोस में भी बताया है कि राज्य जो है सबको प्रोग्रेस करने का बराबर अधिकार देती है, किसी के साथ भेदभाव नहीं करती है। प्रक्रियाओं में सक्षम बनाया जाएगा। अब बात करते हैं डिजिटल शिक्षा की। डिजिटल शिक्षा जो है एक स्वायत्त निकाय के रूप में राष्ट्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी मंच यानी नेशनल एजुकेशनल टेक्नोलॉजी फोरम का गठन किया जाएगा, जिसके द्वारा शिक्षण मूल्यांकन योजना एवं प्रशासन में अभिवृद्धि हेतु विचारों का आदान प्रदान किया जा सकेगा। डिजिटल जो शिक्षा संबंधित प्रावधान है ये बहुत ही ज़रूरी है। अभी जो डिजिटल प्रावधान की अगर आप बात करें तो सबसे ज़्यादा पॉपुलर पहले हो रही थी, ये आप बात नहीं कर सकते। पेंडेमिक के पहले जो है डिजिटल को हम फॉलो कर रहे थे, लेकिन जो अवेयर बच्चे थे, जो शहरी क्षेत्र के बच्चे थे, वैसे आप डेटा खर्च कर रहे थे जहाँ के भी हैं, लेकिन आप पढ़ने के हिसाब से नहीं देखते थे। आप क्या है उसमें म्यूजिक वीडियो देख रहे हैं, ये वो दुनियादारी देख रहे हैं, लेकिन काम की बात आप कम देखते थे। ज़रूरी नहीं अगर आप म्यूजिक वीडियो देख रहे हैं, आपने कहा म्यूजिक में इंटरेस्ट है तो वो आपके लिए वेलफेयर है, लेकिन अगर आप सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं, ताना धना पे नाच रहे हैं, तो वो थोड़ा टाइम वेस्ट है एक टाइम के बाद। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, जब डिजिटल एजुकेशन के बारे में बात की जाएगी तो ये सारी बातें आती हैं। अगर आप कुकिंग के लिए देख रहे हैं, आपको इंटरेस्ट है, उसको एज अ करियर परस्यू करना चाहते हैं, इंपॉर्टेंट है। अब नहीं करना चाहते, ज़बरदस्ती लड़की अच्छी लग रही है देख रहे हैं, तो वो टाइम वेस्ट है। तो वो मतलब ये सारी लॉजिकल चीज़ें हैं जो आपको खुद डिसाइड करनी होती है कितनी करनी है। तो डिजिटल एजुकेशन को बढ़ाया बढ़ावा देने का भी काम किया जा रहा है, क्योंकि पेंडेमिक में देखिए सारी एजुकेशन या तो टेलीविज़न के थ्रू कराई जा रही थी या तो स्मार्टफोन के जरिए की जा रही थी। हालांकि इसके अपने challenges हैं, क्योंकि भारत में लेयर्स बहुत ज़्यादा हैं। If you see, Bharat एक ऐसा मतलब है, यहाँ पे ऐसे भी एलिट क्लास हैं जो क्या पता पर डे जो है उनके अपने जो हैं वो एरोप्लेन्स हैं, है कि नहीं। और कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने क्षेत्र से बाहर ही नहीं जाते, बेचारे वहीं रहते हैं। तो ये जो लेयर जो है इनको मैच करना जो है वो मुश्किल जो है चैलेंज होगा एक गवर्नमेंट के पास कि कैसे वो सबको मैचअप कर पाएँ इस एजुकेशन सिस्टम के तहत, अगर डिजिटल को भी इन्वॉल्व कर रहे हैं, क्योंकि क्यों स्मार्टफोन चाहिए होगा, फिर बच्चे उसको चलाएं कैसे, मिसयूज़ कैसे ना करें, है कि नहीं। बहुत सारी ये challenges जो हैं वो उसको गवर्नमेंट को फेस करना पड़ेगा। जाहिर सी बात है हर चेंज में, हर जो नई चीज़ आती है उसमें चेंजेस फेस करने पड़ते हैं, इस Education policy में भी फेस करने पड़ेंगे। लेकिन क्या है, सुधार हर चीज़ में पॉसिबिलिटी है, तो बी पॉजिटिव। अगर आप देखें तो ये एजुकेशन सिस्टम काफ़ी बेहतर नज़र आ रहा है, क्योंकि इसमें क्या है vocational trainning जो है उसको भी सीरियसली लिया जा रहा है। और जो रट्टू वाला है ना कि रट्टू बन के हम खड़े होते थे, तो आज क्या है कि आप गूगल में हर चीज़ आपको मिल जा रही है, तो कहीं ना कहीं आपको लॉजिकल जो थिंकिंग है, रेशनल थिंकिंग है, वो आपको बढ़ाने का मौका मिलेगा इस Education policy के तहत।
जितनी चीज़ें जो है New education policy के तहत हम समझा सकते थे, हम आपके पास मतलब आसान लैंग्वेज में लेके आए ताकि आपको ये समझ में आए, खास करके फाइव थ्री थ्री फोर वाला जो स्ट्रक्चर है वो आपको समझ में आया होगा। ठीक है, आगे के लिए नए टॉपिक के साथ आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you very much for watching.